Hello everyone, myself Rajat Singh, welcome to Engineers Adda guys. I hope you all are good. तो गाइज यहाँ पे हम बात करेंगे SSC JE examination के लिए। बहुत सारे बच्चे जो होंगे वो बीटेक या डिप्लोमा करने के बाद SSC JE examination की प्रिपरेशन कर रहे होंगे। SSC JE एग्जाम बहुत बड़ा एग्जाम इसलिए भी हो जाता है क्योंकि यहाँ पे सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल तीनों की ही वैकेंसीज देखने को मिलती हैं और हर साल वैकेंसीज लगभग आती हैं। पिछले कुछ वर्षों में थोड़ी बहुत अनियमितता इसलिए देखने को मिली कि कोविड का रीज़न था और बहुत सारे छोटे छोटे फैक्टर्स थे, लेकिन ये एग्ज़ाम ऐसा है जो हर साल आपके लिए वैकेंसीज लेकर आता है और इसके लिए बहुत सारे बच्चे प्रिपरेशन करते हैं। एक तरह से बोला जाए कि मास्टर प्रिपरेशन होती है SSC JE के लिए। इस प्रिपरेशन को करने के बाद बहुत सारे जेई के एग्जामिनेशन को आप देने में सक्षम हो जाते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे बात करते हैं प्रिपरेशन का सही तरीका, क्या दिक्कतें होती हैं, क्यों हम प्री नहीं निकाल पाते हैं, प्री निकालने में बहुत सारे बच्चे क्यों स्ट्रगल करते रह जाते हैं, तो इसका रीज़न क्या है उसको जानते हैं हम लोग। देखिए, आपको सबको पता है कि यहाँ पे सौ नंबर के टेक्निकल के क्वेश्चन आने हैं और सौ नंबर का नॉन टेक्निकल का क्वेश्चन आना है। नॉन टेक्निकल में ये दो पोर्शन आनी है, general general intelligence and reasoning और जनरल अवेयरनेस। ये दो पोर्शन आपको नॉन टेक्निकल में देखने को मिलना है। और सिलेबस भी बिल्कुल दे रखा है। सिलेबस तो मैं कहूँगा कि सिलेबस यहाँ पे जो भी दे रखा है ऑफिशियल साइट पे, इसको आपको बिल्कुल साइड कर देना है। इन दोनों चीज़ों के लिए इसको आपको बिल्कुल साइड कर देना है। एटलीस्ट रीजनिंग के लिए तो मैं बिल्कुल कहूँगा कुछ नहीं, देखो इसमें क्या लिखा हुआ है, मैं बता रहा हूँ आपको क्या करना है। सबसे स्मार्ट और सही तरीका क्या होगा, केवल और केवल आपको क्या करना है, जितने प्रीवियस ईयर के सेट हुए हैं, जितने भी प्रीवियस ईयर के एग्जामिनेशन हुए हैं, उनके सेट जो होंगे, जिसमें हर सेट में पचास क्वेश्चन यहाँ पे रीजनिंग का होगा, पचास क्वेश्चंस रीजनिंग के होंगे। उन हर सेट को एक एक सेटिंग में आपको सॉल्व करना है। एक सेटिंग में रीजनिंग पढ़ने के लिए बोलोगे तो पढ़ने के लिए तो लास्ट में बताऊंगा ही कि कैसे पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, लेकिन अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो प्रैक्टिस करने के लिए सबसे बेस्ट तरीका है उन सभी पेपर के सेट को उठाइए, फोटोकॉपी करा लीजिए। अगर आपके पास डिजिटल मीडियम पे आप सहज नहीं होते हैं, कंफर्टेबल नहीं होते हैं, तो पेपर पे फोटोकॉपी करा के आप रख के उसको सॉल्व कर सकते हो। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो पेन पेपर पे सॉल्व करना चाहते होंगे, तो कोई बात नहीं है, या फिर लैपटॉप में खोल लो और साथ में वाइट पेज और पेन लेके सॉल्व कर सकते हो आप, जैसी मर्जी जैसी इच्छा आपकी। ये गारंटी के साथ बता रहा हूँ गाइज, इतना जिसने किया ना, केवल केवल और बहुत ज़्यादा नहीं, इसमें से केवल और केवल कितने सेट आपको लगाने हैं, केवल दस सेट, टेन सेट लगाने हैं, यानी कि पाँच सौ क्वेश्चंस, टेन सेट यानी कि पाँच सौ क्वेश्चंस। इन पाँच सौ क्वेश्चंस को लगाओगे, एकदम सटीक तरीके से बता सकता हूँ आप पैंतालीस प्लस स्कोर कर ले जाओगे एग्जामिनेशन में। रीजनिंग में पचास में से पैंतालीस प्लस आप स्कोर कर ले जाओगे। स्पीड भी बढ़ जाएगी, टाइप्स भी पता चल जाएंगे किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, और आपकी एक्यूरेसी भी आ जाएगी। तो सबसे ज़्यादा मैटर करता है ना रीजनिंग में स्पीड। एग्जामिनेशन में स्पीड की वजह से ही बहुत सारे बच्चों का पेपर छूट जाता है। दूसरा पोर्शन जो आता है जनरल अवेयरनेस वाला, जनरल अवेयरनेस के लिए क्या करें, ये तो समुद्र है भाई, ये तो संसार समुद्र है, इसमें कुछ कुछ चीज़ें आपको पढ़ सकते हो अगर खुद से पढ़ रहा है कोई स्टूडेंट, या फिर अगर कोई मेंटोर या टीचर पढ़ा रहे हैं तो वो तो वेल एंड गुड है, लेकिन अगर खुद से पढ़ रहे हो तो ध्यान देना क्या क्या मैं बातें बता रहा हूँ। इसमें आपको ना पॉलिटी पॉलिटी पढ़ना है, पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटी बहुत अच्छे से पढ़ना होता है। दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या पढ़नी होती है आपको, फिजिक्स, जो आपका साइंस वाला पोर्शन होता है ना, इसमें फिजिक्स के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं, है ना। जनरल अवेयरनेस देखने को मिलता ही मिलता है, पॉलिटी और फिजिक्स ये श्योर शॉट होते हैं, यहाँ से मार्क्स आप आसानी से गेन कर सकते हैं। जो भी छोटे छोटे बुकलेट्स आती हैं पब्लिकेशन की बुकलेट, और फिजिक्स जो रहती है वो टेन प्लस टू लेवल तक ही रहती है, टेंथ या टेन प्लस टू लेवल, उसी लेवल की पूरी की पूरी फिजिक्स। ऑप्टिक्स के क्वेश्चंस होंगे, कुछ छोटे बेसिक क्वेश्चंस होंगे, मिरर्स के बारे में क्वेश्चंस होगा, तो इस टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पे फिजिक्स से देखने को मिलेंगे। नो डाउट बायो भी है इसमें, बायो पे अननेसेसरी आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है if you are going for S S C J E examination. Bio पहले से ही स्ट्रांग है आपकी तो चलो वेल एंड गुड है, अच्छी बात है, रिवाइज कीजिए। जिसने बायो स्ट्रांग नहीं है वो बेसिक चीज़ें पढ़ लेंगे, जैसे बैक्टीरिया के नाम, वायरसेस के नाम, कौन सी डिजीज़ किस चीज़ की वजह से होती है, कौन से विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है, विटामिन के साइंटिफिक नेम, ये सारा चीज़ें पढ़ लेंगे आप लोग, ताकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका गलत ना हो, राइट। तो ये जनरल अवेयरनेस की बात रह गई। और जनरल अवेयरनेस के लिए सबसे देखो करंट अफेयर वाला पोर्शन अगर जो भी है, करंट अफेयर वाले जो भी बच्चे पढ़ते रहते हैं रेगुलर बेसिस पे, उनको बहुत बेनिफिट मिलता है। इस पचास क्वेश्चन में से मान के चलो कि दस से पंद्रह question out of fifty, ten to fifteen question, दस से पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पे जो आते हैं ना, वो आपके करंट अफेयर से आ जाते हैं, करंट अफेयर वाले पोर्शन से आ जाते हैं यहाँ पे दस से पंद्रह, तो वो बहुत हेल्पफुल होता है। तो डेली बेसिस पे आप करंट अफेयर, इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ स्टूडेंट को अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन का एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करो। डेली उसमें करंट अफेयर की नोटिफिकेशंस, न्यूज़ वगैरह सब अपडेट होते रहते हैं। आप बस केवल पाँच दस मिनट स्क्रॉल भी करोगे ना एप्लीकेशन को, तो आपको करंट अफेयर वो देख लोगे, वो चीज़ें जो आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये एक तरीका है करंट अफेयर वगैरह तैयार करने का। रही बात अब यहाँ पे जो CIVIL ENGINEERING है, इलेक्ट्रिकल वाले बच्चे हैं, मैकेनिकल वाले बच्चे हैं, उनको क्या करना चाहिए, तो वहाँ पे इनको बेटा देखो सब्जेक्ट कभी भी पढ़िए तो यहाँ पे दो तीन चीज़ें बहुत माइंड में बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए, टू the point चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। क्या क्या कि जैसे बीटेक या डिप्लोमा जो जिन्होंने किया हुआ है वो पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो सोचते हैं कि बहुत हाई फाई क्वेश्चन। सबसे पहले आपको क्या करना है, पी वाई क्यू। कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो तो प्रीवियस ईयर का लेवल देखो, ये मत सोचो कि अरे ये तो इतने कम लेवल का क्वेश्चन है, ये तो मेरे लेवल से नीचे है। वही जो आपके लेवल से नीचे क्वेश्चंस होते हैं ना, वो आपको लेवल याद दिला देते हैं एग्जामिनेशन में। इस बात को ध्यान से समझिएगा गाइज, क्योंकि ये जो छोटे छोटे क्वेश्चंस हो ना, इनमें इतने ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं बच्चे कि जल्दीबाजी में गलत करके आते हैं या फिर पढ़ते नहीं हैं बहुत सिंसियरली। तो छोटे क्वेश्चंस के लिए आपको थियरी बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ता है। थियोरेटिकल पोर्शन जो होगा, जो भी थियोरेटिकल पोर्शन होगा वो पढ़ोगे, थियरी पढ़ोगे। न्यूमेरिकल बहुत वन लाइनर न्यूमेरिकल आते हैं, छोटे छोटे न्यूमेरिकल आते हैं, हार्ड नहीं आते हैं, फॉर्मूला बेस्ड आते हैं। तो थ्योरी पे ज़्यादा एम्फेसाइज करना है, फोकस करना है, जिससे कि आप मार्क गेन कर सकोगे इस JEE एग्जामिनेशन में। अननेसेसरी गेट या फिर इंजीनियरिंग सर्विसेज के सब्जेक्टिव एग्जामिनेशन के क्वेश्चंस, ये सब सॉल्व नहीं करने हैं आपको। SSC JE के प्रीवियस ईयर और ऑल JEE एग्जाम्स, जितने भी JEE के एग्जामिनेशन हो रहे हैं उनके प्रीवियस ईयर अगर सॉल्व कर सकते हैं तो वो बेटर होगा, वेल एंड गुड होगा। उसके लिए आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर की बहुत सारी किताबें आती हैं, उनको सॉल्व कीजिए वन बाय वन करके। और तीसरी चीज़ इंपॉर्टेंट है जो टेस्ट होते हैं। अब दो घंटे का एग्जामिनेशन आप देने जा रहे हो, क्वेश्चन होंगे दो सौ, घर पे बैठते हो सॉल्व करते हो तो आपको पता चलता है कि एक घंटा लग गया तीस क्वेश्चन या चालीस क्वेश्चन करने में। क्या आप अपने कंफर्ट जोन में जब चालीस क्वेश्चन कर रहे हो एक घंटे में, तो क्या कैसे उम्मीद कर सकते हो कि एग्जाम हॉल में दो घंटे में दो सौ क्वेश्चंस को मैं पढ़ भी पाऊंगा? ये कैसे उम्मीद कर सकते हो? नहीं कर सकते ना। इसलिए सबसे अच्छा तरीका बताऊं आपको, इसी एग्जामिनेशन के लिए टू आवर्स के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको खुद पे भरोसा रखते हुए घर पे एक सेटिंग में करनी पड़ेगी। पहले एक सेटिंग में लगातार दो घंटे नहीं बैठ पा रहे हो तो एक एक घंटे के लिए सौ सौ क्वेश्चंस का टारगेट रखो कि वन आवर बैठूंगा, सौ क्वेश्चंस देखूंगा। सौ क्वेश्चंस में से ज़रूरी नहीं है कि सौ के सौ सॉल्व करो, जितने आते हैं आपको, साठ आ रहे हैं, पचास आ रहे हैं, सत्तर आ रहे हैं, जो आ रहे हैं उसको अटेम्प्ट कीजिए, मार्क्स कैलकुलेट कीजिए। इसके लिए एक सेपरेट कॉपी रखिए जिसमें हर पेज पे लिखिए कि आज मैंने टेस्ट दिया, इतने मार्क्स आए, इतने गलत हुए, इतने सही किया, इतने अटेम्प्ट किया, इतने छोड़ दिया। ये पूरा का पूरा आप ब्यौरा उस पर लिखिए ताकि आपको पता चलेगा। देखो, जब सिस्टम फॉलो करते हैं ना, कोई कंपनी होती है, कोई ऑर्गेनाइजेशन होती है, तो वो ऑडिट करते हैं, हर क्वार्टरली ऑडिट करते हैं, है ना। हर क्वार्टरली ऑडिट, तीन तीन महीने पे ऑडिट होता है, उसका उसका रिजल्ट आता है कि ग्रोथ कितनी हुई, पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर में कितनी ग्रोथ हुई, ठीक है। हाफ ईयरली ग्रोथ देखा जाता है, ईयरली ग्रोथ देखा जाता है। तो ये ग्रोथ या फिर ये सब पैमाने ऑडिट के मानक क्यों रखे गए हैं? ताकि आपको लगे कि आपको इम्प्रूवमेंट की नीड है। अदरवाइज रैंडम चलोगे ना तो जब आप एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीने, छः महीने भी बिता दोगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप कुछ सीख रहे हो या केवल टाइम पास चल रहा है। इसलिए बोल रहा हूँ कि ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। इस तरीके से आपको टेस्ट देना है। और रही बात सब्जेक्ट के पढ़ने की, तो सब्जेक्ट अगर आप पढ़ना चाहते हैं, theoretical subject, conceptual subject, numerical वाले सब्जेक्ट, CIVIL ENGINEERING के, मैकेनिकल के, इलेक्ट्रिकल के, तो आप हमसे भी पढ़ सकते हैं। जितने बच्चे पढ़ रहे हैं, बहुत कायदे से क्लासेस सिस्टमेटिक वे में चलती हैं, तो जिनको भी पढ़ना है वो ज्वाइन कर सकते हैं हमारे बैचेस को भी, ठीक है। अदरवाइज आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो, खुद से पढ़ रहे हो तो खुद से पढ़िए। क्वेश्चन सॉल्व करना है इस चैनल पे आके क्वेश्चन सॉल्व कीजिए यूट्यूब चैनल पे।
और अगर जिसको हल्की सी भी अगर नीड लगती है तो मैं बोलूँगा कि अगर SSC JE के लिए जागरूक हो आप, आपका मन है कि एग्जामिनेशन देना है और निकालना है, आप तैयारी कर रहे हो, तो एक सेकंड भी आपको वेट नहीं करना चाहिए। अब टाइम आ चुका है, आपको प्रिपरेशन अपनी स्टार्ट कर देनी है गाइज। अब इतना समय नहीं है, आपको पाँच छः महीना दोगे अच्छे से पढ़ने में, क्योंकि सब्जेक्टिव एग्जामिनेशन भी होना है उसका, ऑब्जेक्टिव भी पूरा डिटेल्ड में आपको पढ़ना है। पढ़ने के लिए आज से ही आपको लगना पड़ेगा, उसके बाद आप रिवीजन कर पाओगे। अदरवाइज़ बिना रिवीजन के फिर मज़ा नहीं आएगा, एग्जामिनेशन जाके दे आओगे, सिलेक्शन नहीं होता है। तो यहाँ पे आपको रिवीजन करना है, पढ़ना है, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में करना है। उसके लिए आपको बता रहा हूँ कि अगर यहाँ पे पढ़ना चाहते हैं तो कैसे ज्वाइन कर सकते हैं बैचेस को। CIVIL ENGINEERING ये महापैक है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। इस पर्टिकुलर CIVIL ENGINEERING महापैक को आप ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ही मिनिमम प्राइस में, बहुत ही मिनिमम। जैसे आपकी ब्रांच सिविल है, मैकेनिकल वालों के लिए भी होगा, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए। एक बार बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना क्या है। इसमें जितने भी सब्जेक्ट हैं टेक्निकल के, उन सब की लाइव क्लासेज आपको मिलेंगी। नॉन टेक्निकल के जितने सब्जेक्ट हैं, टेक्निकल के सब्जेक्ट हैं, उन सब की क्लासेस मिलेंगी। Non tech, tech, live classes तो मिलेंगी ही मिलेंगी। प्लस इन्हीं सारे सब्जेक्ट के रिकॉर्डेड वीडियो भी इसमें अवेलेबल होते हैं, रिकॉर्डेड वीडियो भी अवेलेबल होते हैं। जो लाइव क्लास चल रही है उनकी भी रिकॉर्डिंग आपको अवेलेबल रहेगी, पहले से जो चल चुकी होंगी क्लासेस उनकी भी, और सभी सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे इसमें। साथ साथ में टेस्ट सीरीज़ भी आपको इसी में मिल जाती है, टेस्ट सीरीज़ भी अलग से लेने की आवश्यकता नहीं है। इन बैचेस की प्राइस जो है ना, वो मिनिमम प्राइस रखी गई है गाइज। वैसे जनरली ये आप इस वीडियो को कभी भी देख रहे हो ज्वाइन कर सकते हो। डिस्काउंट एक कूपन कोड बता रहा हूँ, इसको कभी भी आप अप्लाई करेंगे आपको डिस्काउंट मिलेगा। आज देख रहे हो, आज के एक दिन बाद देख रहे हो, दो दिन बाद देख रहे हो, कभी भी देख रहे हो, एक महीने बाद, दो महीने बाद, आपको इस कूपन कोड को अप्लाई करना होगा। जैसे ही आप इसको अप्लाई करोगे, इस प्राइस इसकी बहुत कम हो जाएगी। कहाँ से ज्वाइन करना है? अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन के एप्लीकेशन से। अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन का एप्लीकेशन डाउनलोड करिए। जैसे ही ऐप डाउनलोड करते हो गाइज, डाउनलोड करने के जस्ट बाद आपको लॉगिन होते हो, उसके बाद आप इंजीनियरिंग सेक्शन में, अगर आपकी ब्रांच सिविल है तो सिविल वाले सेक्शन में जाओगे, सर्च करोगे, स्टोर का ऑप्शन नीचे आएगा, सर्च करेंगे CIVIL ENGINEERING महापैक या फिर महापैक इंजीनियरिंग महापैक पे क्लिक करेंगे तो आपको ये CIVIL ENGINEERING महापैक आपको दिखाई देगा, यही बैनर। इस पे क्लिक करने के बाद आपको कूपन कोड यूज़ करना है वाई टू नाइन थ्री। जैसे ही अप्लाई करोगे प्राइस बिल्कुल ड्रॉप हो जाएगी, डाउन हो जाएगी, और इसकी प्राइस होगी वो सिक्स मंथ के लिए twenty nine hundred, twelve month के लिए थर्टी फाइव हंड्रेड। ये प्राइस आपको मिल जाएगी, जिसमें आपको सब कुछ मिलेगा, सारी फैसिलिटीज़ मिलेंगी।
सिक्स मंथ तक आपके पास रहेगा, यहाँ पे ट्वेल्व मंथ तक आपके पास रहेगा। आज जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं ना, उनके लिए यहाँ पे डबल वैलिडिटी मिल रही है, मतलब छः महीने वाली प्राइस में ही आपको छः महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी और बारह महीने वाले में बारह महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी, मतलब छः महीने वाला जो है ये बारह महीने के लिए मिल रहा है इसी प्राइस में, और बारह महीने वाला आपको चौबीस महीने के लिए मिल रहा है गाइस। तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है डबल वैलिडिटी। सेम प्रोसेस है, जाके परचेज कीजिए। इस कूपन कोड को अप्लाई करेंगे आपको डायरेक्ट डिस्काउंट मिल जाएगा। यहाँ भी कूपन कोड लिखा हुआ है, इससे डायरेक्ट आपको डिस्काउंट मिलेगा, मैक्सिमम डिस्काउंट जाके आप अवेल कर सकते हैं। Thank you so much. Video अच्छी लगी हो तो शेयर करिए अपने ग्रुप्स में, दोस्तों के बीच में। जो भी पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं एक अच्छा माहौल बनाइए और पढ़ाई स्टार्ट कीजिए। अगर आपको लगता है इस एग्जामिनेशन को देना है तो आज से ही स्टार्ट कीजिए। Thank you so much.